इस्राइल दुनिया का एक मात्र यहूदी देश है जिसके कुल आवादी है पचासी लाख यानि भारत के बेंगलूरू में जितने लोग रहते हैं उतने पुरे इस्राइल में फलिस्तीन से टूट कर ही इस्राइल बना था उन्यीसवी सदी तक फलिस्तीन में 87 फिस्द मुस्लिम, 10 फिस्द हिसाई और 3 प्रदेश यहूदी थे सन 1900 में यहूदियों ने अलग राजी की मांग खेड़ी थी फलिस्तीन पर बिटिश शासन के दौरान अंग्रेजों ने फूट करो राज करो नीद के तहर यहूदियों के लिए अलग देश की मांग का समर्थन किया 1948 में फलिस्तीन के बड़बारे के साथ इसराइल का जन्म हुआ लेकिन इसराइल और फलिस्तीन का विबाद आज तक खत नहीं हुआ है इसराइल दुनिया का सौवा सबसे छोटा देश है अमेरिका के कैलिफोर्निया में इसराइल जैसे 19 देश एक साथ समा सकते है इसराइल यहूदी देश है दुनिया में यही एक ऐसा देश है जहाँ बच्चे के जन्म लेते ही इसराइल की नागरिकता मिल जाती है भले बच्चे का जन्म किसी विदेश में क्यों न हुआ हो दूसरी छूटी यह है कि यहूदी चाहे जिस भी देश में हो वो जब चाहें इसराइल में आकर बस सकते हैं इसे ऐसे समझ ही कि अगर किसी यहूदी बच्चे ने भारत में जन्म लिया हूँ तो जन्म लेते ही वो इसराइल का भी नागरिक माना जाता है इसराइल में इसमें करिब 74 फीस दियाबादी यहूदियों की है गैर यहूदियों में ज़्यादा तर अरब मूल के लोग है भारत में यहूदी आबादी करिब 6000 है ज़्यादा तर यहूदी महाराष्ट, पश्यमंगाल, उत्तरपुर्व के राज्यों में रहते हैं इसराइल है तो दुनिया का लोग तांतरिक देश, लेकिन वहाँ प्रिटन और न्यूजिलेंड के तरह लिखित संबिधार नहीं है बरंपरा सुबिधा के हिसाब से नियम बंते और बदलते हैं इसराइल की भाशा हिब्रु है, जो बाइबल की भाशा मानी जाती है कहा जाता है कि हिब्रु ही अकेली भाशा है, जिसका पुनरजन्म हुआ हिब्रु और अर्वी इसराइल की सरकारी भाशा है हिब्रु को उर्दु की तरह दाहिने से बाए लिखा जाता है इसराइल की बोली में मराठी का विया अन्श माना जाता है दुनिया में इस्राइल को शक्ति शारी सेने देश के तौर पर माना जाता है इस्राइल में महिलाओं के लिए सेना में काम करना आनिवार है 85 लाख अबादी वाले देश में करिव 30 लाख सेनिक है जितने मर्द सेना में काम करते हैं उतनी महिलाओं भी 30 लाख की सेना में करिव 15-15 लाख मर्द और महिला सेनिक है 15 साल के उमर से इस्राइल में बच्चों की आर्मी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है हाइ स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद अनिवारे रूप से मिलिटरी सर्विस जोईन करने पढ़ती है लड़कों को तीन साल और लड़कियों को दो साल सेना में काम करना जरूरी होता है कहा जाता है कि इसराइल के घर-घर में घा तक हत्यार होते है परिबार के हर सदस्य को हथियार चला ना आता है महिलाएं कैसा भी पहनावा पहने लेकिन हथियार साथ लेकर चलती है अगर किसी ने इसराइल को दुश्वन बना लिया है तो मान लीजे कि इसराइल बिना बदला लिये नहीं छोड़ेगा इसराइल का मूल मंद्र है अगर किसी ने हमारे देश के एक नागरिक को भी मार दिया तो हम उस देश में खुसकर उसके एक हजार नागरिकों को मार डालेंगे आपरेशन ब्लैक सेप्टेंबर के बाद इसराइल ने ये करके दिखाया 1972 के म्योनिक उलमपिक में 11 इसराइली खिलाडियों को फलस्तीन के आतंकियों ने मार डाला था इसराइल के खुफिया एजनसी मुसाद ने रैथ आफ गॉड नाम का उपरेशन चला कर दो दिन में 2000 लोगों को मार कर बदला ले लिया लेकिन सिलसला खब नहीं हुआ हमले के मास्टर माइन को अलग अलग देशों में चुन चुन कर धूंड कर मारने का इंतकाम 1972 से लेकर 1988 तक चला इसराइल ने 35 फलस्तीनियों को मार कर 11 खिलाडियों के मौत कब बदला लिया मुसाद को इसराइल की किलिंग मशीन कहा जाता है म्यूनिक में इसराइली खिलाडियों के नरसंगार के बदला लेने के लिए ततकालीन इसराइली प्रेसिडेंट गोल्डा मेर ने मुसाद नाम की खोफी आइजनसी बनाई थी मुसाद के लिए काम करने वाले एजेंट को पहले ही बता दिया जाता है कि अगर वो पकड़े गए तो इसराइल उन्हें न तो पहचानेगा न अपनाएगा कॉन्ट्रेक्ट होता है कि उन्हें बर्जों तक परिवार से दूर रहना होगा मिशन के बारे में परिवार को भी नहीं बताना होगा हलागे एजेंट के मारे जाने के बाद इसराइल एजेंट के सम्मान में कोई कम ही नहीं करता तिलावीब में मुसाद का एक मेमोरियल है जसमें हर उस एजेंट का नाम है जो किसी ऑपरिशन में मारा गया आप जिस मशीन को टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं वो इसराइल की सबसे बड़ी सुरक्षा है इसराइल में जबान बॉर्डर की निगरानी नहीं करते हैं बलकि ये जिम्मा मिला हुआ है रोबोट को मिस्व से सटी सीमा पर इसराइल ने रोबोट गार्ड तैनाद किये हुए हैं रोबोट गार्ड में दो कैमरे लगे हैं एक उपर और दूसरा नीचे दोनों कैमरे कंट्रोल रूम से जुड़े हुए हैं जहां लाइव स्क्रीन पर सीधी तस्वीर देखी जा सकती है रोबोट पंद्रह मीटर के दाएरे में किसी जिवित प्राणी के आने पर आटोमेटिक कंट्रोल रूम को वार्निंग देता है रोबोट जितना दिन में देख सकता है उतना है रात में भी रोबोट गार्ड में लगे कैमरे इंफारेड और नाइट विजन टक्नीक से लेस हैं इसलिए ये रोबोट गार्ड दिन हो या रात बरावर खुशलता से काम करता है खुसपैठिये ने अगर वार्निंग के वाबजूद सीमा में खुषने की कोशिश की तो सुरक्शावल सबक से खाने के लिए हाजर हो जाते हैं खुसपैठिये अगर इसराएल की सीमा में खुषने की कोशिश करता है तो ये रोबोट गार्ड बन जाता है उसका गार्ड ड्रोन तो कई देशों के पास है लेकिन ड्रोन का बाप अलगार्ड दिन है नाम है T.P. Hieron Drone इसराइल का ड्रोन एक टन वजन उठा कर 45,000 फूट के अचाई तक उडान भर सकता है टीपि Hieron Drone लगातार 30 घंटे तक उडान भर सकता है पि-म मोधी के दोरे की कामयाबी ये भी होगी कि भारत को इसराइल से ऐसे 10 ड्रोन मिलेंगे इस्राइल के वायू सेना दुनिया में चौथे नंबर की वायू सेना है सिर्फ अमेरिका, रूस और चीन ही उससे आगे है इस्राइल के पास 1964 युद्ध में इस्तमाल होने वाले विवान है दिल्ली के तीन मुर्ति भवन का कनेक्शन है इस्राइल से पहले विश्यूत के दोरान शहीद भारती घुरसवार दस्ते के जवानों को श्रदान जली देने और उनके योगदान को याद रखने के लिए तीन मुर्ति भवन बना था उसी दस्ते के समान में इस्राइल में भारती कबरस्तान बना है जिसे देखने के लिए पीएम मोदी जाने वाले है 1918 में हैफा को आज़ादी दिलाने में भारती घुरसवार तस्ते यानी कैबलरी ब्रिगेट में लड़ाए लड़ी थी तुर्की के मशीन गनों का मुकावला भारती घुरसवारों ने घोड़े और भाले से किया था और जीत भी हासिल गी थी हैफा कबरस्तान में 49 देशों के साथ 8 भारती जबानों की कबर है इसराइल में पानी की किल्लत रहती है 60 फीस्दी जमीन रितीली है इसके बाद भी इसराइल 93 प्रतिश्यत अनाज खुद पैदा करता है इसराइल ट्रिप इरिगेशन यानि बूंद बूंद पानी किरा कर सिचाई करने का एक्सपर्ट है इसराइल ने अशुद पानी को शुद करके खेती में इस्तवाल करने की तक्नीक इजाद की है शेहरों का गंदा पानी इसराइल में कीमती है उसे जमाक कर प्रोसेस्ट करके खेदों में डाला जाता है जिस बाग में हम खड़े हुए है वो बाग नारंगी का बाग है और बीज रहित नारंगी यहां होता है। लेकिन इस बाग की खासियत हिंदुस्तान में होने वाले बगीचे से अलग है। यहां जो बगी बाग लगाया गया है पौधे उंचाई पर लगाया गया है और उनके किनारे किनारे डिपिंग के लिए छोटा पाइप लगाया गया है तो यहां बगीचा पूरी तरह से पानी से भरने की जरूरत नहीं है बाग इसे चाहिए पौदे को पानी देने के लिए बलकि डिप के जरीए पानी जाता है और साथी साथ फर्टिलाइजर भी उपर से छड़कने की जरूरत नहीं है बलकि इन पाइप के जरीए ही इस्राइल का किसान एक दो एकड में खेती नहीं करता बलके हजारों एकड में एक साथ कई किसान मिलकर खेती करते हैं इस्राइल में जब खेती होती है तो खेती छोटे छोटे खेतों में नहीं होती हिंदुस्तान में सबसे बड़ी समस्या यही है कि एक कास्तकार के पास और सितन एक एकर से भी कम की जमीन है जबकि इसराइल में जब खेती होती है तो वो हजारों हेक्टियर में एक साथ होती है इसके लिए लोग सामुईग रूप से खेती का फैसला लेते हैं और यहां किसान भी बड़े बड़े कास्तकार हैं और इसलिए जब फसल होती है तो उनको वैज्ञानिक तरीके से तो किया ही जाता है साथी साथ बाजार का भी पूरा ध्यान रखा जाता है इसराइल में ऐसा एक समंदर है जिसे टेट सी कहा जाता है इसे पृत्वी पर दुनिया का सबसे निचली सदा पर बना हुआ समंदर बाना जाता है नमक की बहुत ज़्यादा मात्रा होने के कारण इनमें न तो मचली होती है नहीं कोई जाती अचीव कहा जाता है कि इसराइल के समंदर में कोई कभी डूब नहीं सकता वो हमेशा समंदर की सदा पर रहेगा इसमें कोई रेद भी नहीं है चिकनी काली मिट्टी होती है तकनी और आइडिया इसराइलियों के खून में है स्टार्ट अप की सबसे बड़ी फैक्टरी है इसराइल तीन हजार कमपनियां बहुत और स्टार्ट अप इसराइल में श्चरो हुई कमपनियों के कारण एक और रिकॉर्ड इसराइल के नाम है अमेरिका के शेर बाजार नैस्टक में कोलसी कमपनिया लिस्टेड है भारत, जापान, जर्मनी, फ्रांस, दक्षिंकोरिया, सिंगपूर की कमपनिया मिलकर इसराइल की बराबरी कर पाती है रिसर्च और डेवलिमेंट में भी इसराइल दुनिया का सबसे बड़ा हब है पासपोर्ट को लेकर इसराइल में अलग-अलग नियम है पाकिस्तान के पासपोर्ट में लिखा होता है कि ये पासपोर्ट इसराइल को छोड़ कर सभी देशों के लिए मानने है मतलब पाकिस्तान इसराइल नहीं जा सकते इसकी लड़ाई सरसर साल पुरानी है 1948 में इसराइल के राष्टमति बेन गुरियन ने UN सदस्यता के लिए पाकिस्तान का समर्थन मागा था लेकिन जिन्ना ने कुछ नहीं किया हाला कि तब भारत ने इसराइल की UN सदस्यता का विरोध किया था लेकिन इसराइल ने इसका बुरा नहीं माना इसराइल ने पिछले कम वजन वाली मॉडल के कैट वॉक करने पर रोक लगा दी थी ऐसा नियम बनाने वाला देश इसराइल ही बना हालां कि इसराइल महिलाओं को लेकर उदार देश है छोटे कपडे पहनने पर कोई रोक टोक नहीं है इसराइल सबसे ज़्यादा संग्रहालेओं का देश है पी-म मोदी भी इसराइल का म्यूजियम देखने जाने वाले हैं इस्राइल में 200 से ज़्यादा संग्रहाले हैं, हाला कि 13 संग्रहालेओं को प्रमुक माना जाता है। 2013 में इस्राइल में विश्यू संग्रहाले दिवस मनाया गया था, जिसमें 130 देशों के 32,000 संग्रहालेओं ने हिस्सा लिया था। इस्राइल अनोखे कानूनों के लिए भी जाना जाता है बिना लाइसंस साइकल नहीं चला सकते सारजनिक जगों पर पश्शो को नहीं खिला सकते अगर बिना इजासत पांस साल तक रेडियो स्टेशन चला लिया तो उसे सरकार लीगल बना देगी रौट विलर प्रजाती का कुट्ता पाल नहीं सकते इस्राइल की जमी पर सुर का दिखना भी मना है अगर दिख गया तु समझ ये मारा जाएगा चुट्टी के दिन इस्राइल में के लिए पांस सकते पूरे इस्राइल में मतलब एक देश में किताबों के सिर्फ 40 दुकाने है पूरे देश में अगर कहीं भी कोई किताब छबेगी तो उसकी एक कॉपी नेशनल युनिवरसिटी और नेशनल लाइब्रेरी में भेजना ज़रूरी है ऐसा नहीं करने पड़ सजा मिलती है दुनिया के सबसे प्रतिश्चित नोबल पुरसकार इसराइल के हिस्से में आये हैं सिर्व 67 साल के दिहास में इसराइल ने एक दो नहीं बलके पूरे 12 नोबल पुरसकार जीते हैं छे नोबल पुरसकार रसाइन विग्यान के लिए, दो अर्थशास्त के लिए, तीन शान्ति के लिए और एक साहित के लिए मिला है दुनिया के महान वैग्यानिक अलबर्ट आइंस्टीन को इसराइल को राश्च्पधी बनने का मौगा मिला था आइंस्टीन यहूदी थे, इसलिए अमेरिका ने 1952 में उन्हें इसराइल का राश्च्पधी बनने का उफर दिया था लेकिन आइंस्टीन ने मना कर दिया था आइंस्टीन का कहना था कि वो नेता नहीं है और राजनीत के लिए नहीं बने है